ISC के दो पेपर्स हो चुके हैं, लिटरेचर और लैंग्वेज, लेकिन मैं लगातार देख रहा हूँ कि बच्चे कुछ कॉमन मिस्टेक्स कर रहे हैं जिसकी वजह से वो मार्क्स लूज़ कर रहे हैं, अनजाने में वो मार्क्स लूज़ कर रहे हैं। और क्लास टेंथ के बच्चों के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आती हुई चीज़ आप गलत कर दे रहे हैं या सही लिख रहे हैं तब भी आपको नंबर नहीं मिल रहा है। इसलिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझिएगा और किस तरीके से आपको अपने आंसर्स लिखने हैं ये चीज़ पे गौर करिएगा। आप बच्चे ऑलरेडी दो पेपर दे चुके हैं, लेकिन मैंने देखा है बच्चे गलत तरीके से आंसर्स लिख रहे हैं, सही आंसर को गलत तरीके से लिख रहे हैं और उनको नंबर मिल सकता था, लेकिन क्योंकि उन्होंने सही तरीके से नहीं लिखा इसलिए उनका नंबर लूज हुआ है, उनको नंबर कटा है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल्स कर रखे हैं। फॉर एग्जाम्पल ये लैंग्वेज के पेपर से आप सोच सकते हैं इसको। अगर क्वेश्चन है आपका, by the time she reached home her family dash lunch, ठीक है, ऑप्शंस इसमें दिए हुए हैं, A had eaten, B was eaten, C should eat, D eating. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A had eaten. तो आपको सिर्फ ऑप्शन लिखना है, जिस तरीके से ये ए ऐसे लिखा है उसी तरीके से आपको ए लिख देना है, ब्रैकेट में लिखना है। तो जैसे ही आप इस तरीके से इसको लिखेंगे तो आपको करेक्ट होकर के एक नंबर का है, आपको एक नंबर मिल जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिए, आपको ए आपने ऐसे ये स्मॉल लेटर्स में है तो आपको स्मॉल लेटर में ही लिखना है, कैपिटल में लिखेंगे तो दिक्कत हो सकती है। अब बहुत से बच्चे कमेंट करके पूछेंगे सर मैंने तो लिख दिया, क्या मेरा नंबर कटा होगा? तो शुरुआत के एक या दो दिन काउंसिल ने लीनियंसी रखी है, हो सकता है आने वाले टाइम पे आपके नंबर कटने लगे। अगर आप ऐसे लिखते हैं ए हैड ईटन, तो ये गलत नहीं है, लेकिन क्योंकि एग्जामिनर्स को बहुत कम टाइम मिल रहा है तो वो कंफ्यूज हो सकते हैं और आपका नंबर यहाँ जा सकता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, सिर्फ ऑप्शन लिखिए और कुछ मत लिखिए। नेक्स्ट केस देख लेते हैं। अब मान लीजिए करेक्ट ऑप्शन इसका ए था, लेकिन आपने पहले सी लिखा, फिर डी लिखा, फिर उसके बाद ए लिख दिया। ठीक है, अब आपको फिर कंफ्यूजन होने लगा तो आपने सी और डी काट दिया, सी और ए काट दिया, डी छोड़ दिया। तो ऐसे केस में आपको नंबर नहीं मिलेगा, ये जीरो हो जाएगा। If you are writing multiple options, ठीक है, अगर आप मल्टीपल ऑप्शंस लिखते हैं और मल्टीपल ऑप्शंस आपने लिखने के बाद सही ऑप्शन जो था वो आपने काट दिया, गलत ऑप्शन को ऐसे छोड़ दिया, तो ऐसे केस में आपको जीरो मिलेगा। देखिए एग्जामिनर्स को भी बहुत कम टाइम मिल रहा है आपकी स्क्रिप्ट इवैल्यूएट करने का, ठीक है, जाहिर सी बात है वर्कलोड सबके ऊपर होता है, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप लोग सही तरीके से चीज़ों को लिखें। ये हम लोग सब्जेक्टिव पेपर में भी बताते थे कि आपके आंसर्स नीट एंड क्लीन होने चाहिए और सही तरीके से। Same concept applies over here. Now अगर आपने इस तरीके से कर दिया, आपने लिखा सी डी ए लिख दिया आपने, ठीक है, और उसमें सही आंसर ए है, तो अगर आप इस तरीके की चीज़ करते हैं तो काउंसिल का डायरेक्शन ये है कि एग्जामिनर इसको भी आपको ज़ीरो कर देगा, ठीक है, आपका ये गलत माना जाएगा और आपका ये ज़ीरो हो जाएगा। क्यों ज़ीरो हो जाएगा? क्योंकि आपने मल्टीपल ऑप्शंस लिखे हुए हैं और ये गलत चीज़ होती है, आपने कोई भी ऑप्शन स्ट्राइक ऑफ नहीं किया है, ठीक। नेक्स्ट उसके बाद प्लीज़, ये तो मैंने हमेशा बताया है, समझाया है और कहा है कि इस तरीके से ब्लैंक नहीं छोड़ेंगे। अगर आप ब्लैंक छोड़ते हैं तो कुछ नहीं, एग्जामिनर के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है, बस वो आपको ज़ीरो दे सकता है और कोई भी ऑप्शन उसके पास ऐसा बचता नहीं है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और इसमें यहीं पे मैं आप लोगों को बता देता हूं। मान लीजिए यहां पे आपने करा होगा सी डी और ए आपने लिखा और सी और डी को काट दिया और ए आपका करेक्ट ऑप्शन है, तो इस केस में आपको एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, जो बहुत बच्चे कर रहे हैं, मैं देख रहा हूं बहुत ही बच्चों ने गलतियां इस तरीके की कर रहे हैं, मुझसे बता भी रहे हैं। अब ऑप्शन ए आंसर है, उन्होंने लेकिन इसको लिखा इस तरीके से है कि ये बी टाइप का लग रहा है। अब जहां इस तरीके का कंफ्यूजन आता है तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको ज़ीरो मिलेगा। तो मैं आपको फिर से बता दे रहा हूं, इस तरीके की स्क्रिबलिंग मत करिए, काट के मत लिखिए। Unless and until, right from day one I have been telling you, unless and until you are very sure about the answer, please don't write it, ठीक है। आप पूरी तरीके से श्योर हो जाइए, तब उसके बाद सही ऑप्शन जो उसका है वो लिखिए और सही तरीके से लिखिए। टाइम देखिए, 80 क्वेश्चंस आपके लिटरेचर में भी आए थे और लैंग्वेज में भी 80 क्वेश्चंस आए थे, तो आने वाले टाइम पे आपके डिफरेंट पेपर्स में अलग-अलग नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे। तो मैंने आपको बताया हुआ है कि स्टार्टिंग का 10 मिनट्स जो मिल रहा है उसको अच्छे से यूज़ करिए, उसके आगे आप बहुत ध्यान से लिख करके करिएगा अपने आंसर्स को। तो मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूं जो चीज़ें आपको नहीं करनी है, ठीक है। प्लीज़ क्वेश्चन नहीं भी आता ना तब भी कुछ ना कुछ लिख के आओ बेटा, खाली मत छोड़ो। खाली छोड़ोगे तो एग्जामिनर के पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचता, वो आपको जीरो ही देगा, उसके बाद कुछ उसके बाद बचता ही नहीं। बहुत से बच्चे ये भी कर रहे हैं, ये एक मतलब इस तरीके से आपको नहीं करना है, इसको अवॉइड करिए। अब जैसे यही क्वेश्चन है, by the time she reached home her family dash lunch, ठीक है। अब करेक्ट ऑप्शन हैड ईटन है, तो बच्चे क्या कर रहे हैं, आंसर यहां लिखना है बेटा, ठीक है। This is not fill in the blanks, answer यहां लिखना है A. I have seen many kids writing had eaten, ठीक है। तो ये मतलब आप अपनी तरीके अपनी तरफ से कर रहे हो, इसको मत करिए। There is no need of unless and until it says, I don't think so कि किसी भी पेपर में इस तरीके का होगा। यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स नहीं करना, आपको सिर्फ करेक्ट आंसर यहाँ पे लिखना है। मैं फिर से बता रहा हूँ, आंसर क्लियर एकदम इस तरीके से लिखिएगा। अगर आप ए और हैड ईटन लिखते हैं तब भी आपको सही नंबर मिलेगा, लेकिन ऐसा करिएगा नहीं, ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है जो टीचर, जो एग्जामिनर आपकी स्क्रिप्ट्स को इवैल्यूएट कर रहा है। उसके बाद अगर आप मल्टीपल ऑप्शंस लिख देते हैं और सही ऑप्शन को आपने काट दिया, गलत ऑप्शन को आपने छोड़ा है, तो ज़ीरो मिलेगा। फिर अगर आप मल्टीपल ऑप्शंस लिखते हैं और उसमें गलत ऑप्शंस आप काट देते हैं, सही ऑप्शन को आप छोड़ देते हैं, तो इस केस में आपको मार्क्स अवार्ड हो जाएगा। अगर आपने दो तीन ऑप्शंस लिख दिए हैं तो आपको ज़ीरो मिलेगा इस केस में, ठीक है। उसमें सही ऑप्शन भी है तब भी आपको उसमें ज़ीरो ही दिया जाएगा। अगर आप ब्लैंक छोड़ देते हैं तो भी आपको ज़ीरो मिलेगा। और अगर आप इस तरीके से लिखते हैं, ठीक है, अपने आंसर को ऐसे लिख देते हैं जिसमें कि ए और बी समझ ही में नहीं आ रहा है, तो ये एग्जामिनर के लिए प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन होती है। ऐसे केस में आपको ज़ीरो मिल सकता है। मेरा आपसे ये कहना है, इस तरीके की चीज़ लिखिए ही नहीं, क्लियरली ए स्मॉल ए इस तरीके से लिखिए। बहुत से बच्चों की राइटिंग होती है, वो बहुत ज़्यादा ए ऐसे करेंगे, बी का बहुत ज़्यादा ऐसे होता है, तो वो ठीक है, उसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन आपका जो आप यहाँ पे लिख रहे हैं that should be absolutely clear and don't leave the blank. इसको ब्लैंक मत छोड़िए। आप, हमने देखा है बच्चे बहुत कुछ ब्लैंक छोड़ रहे हैं, मेरे से आके बता रहे हैं सर लिखा ही नहीं हम लोगों ने, तो इसको मत करिएगा। This is मतलब आपने जिसको कहते हैं ना सीधा सीधा अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार ली। आपको अगर हो सकता है अगर आपने नहीं भी आता था कुछ तो ट्राई करते, और कुछ ट्राई करके आप उसमें लिखने की कोशिश करते तो हो सकता है शायद सही हो जाता तो आपको मिल सकता। वैसे तो मैं ये कहूँगा कि पढ़ के हंड्रेड परसेंट श्योर होके आंसर लिखिएगा। अब ये वाली कंडीशंस हो क्यों रही है ये मैं आपको बताता हूँ। आप लोग गलती क्या करते हो ना, आप लोग करते ये हो कि आप लिखते हो ए आंसर, ठीक है, जो कि करेक्ट है, उसके बाद बगल वाले से, बगल वाले से अगर आपने किसी तरीके से अनफेयर मीन्स करने की कोशिश करी तो इधर उधर किया, फिर कहीं और से कुछ करने की कोशिश करी, फिर आपको अपने ऊपर डाउट होने लगा, अरे इसने तो ये किया है वो किया है। आप लोग बहुत स्मार्ट हो, मुझे मालूम है, ठीक है, आपके इन्विजिलेटर्स वहाँ बहुत स्ट्रिक्ट हैं, बट आप भी बहुत स्मार्ट हो और आप हर तरीके से इस तरीके की चीज़ अगर आप करते हो, पहली चीज़ तो ये हंड्रेड परसेंट गलत है, ऐसा मत करिए। लेकिन अगर पूछा था अच्छी मतलब you are trying to use any type of unfair means और उसकी वजह से आपने क्या किया, ए बनाया था तो उसको काट के बी कर दिया, सही आंसर को क्यों गलत कर देते हो भाई? इस तरीके की चीज़ मत करिए प्लीज़। मैं फिर आपसे कह रहा हूं, ये आपके लिए प्रॉब्लमेटिक है।
अगर आप पकड़े जाएंगे तो प्रॉब्लम होगा और ये चीज़ आपको करनी भी नहीं चाहिए। एट एनी कॉस्ट इस तरीके की किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व मत होइएगा। तो करेक्ट आंसर आता हुआ बच्चों का गलत हो रहा है, उनके मार्क्स जा रहे हैं। प्लीज़ इस तरीके की चीज़ें नहीं करिएगा। खास तौर से बच्चे ए और बी में गलती कर रहे हैं। ए को ए अगर बनाना है तो सिंपल ए ऐसे बना दीजिए। बहुत से बच्चे ए ए ऐसे हो रहा है, ठीक है, तो एग्जामिनर के लिए कंफ्यूजिंग है, ठीक है, ए की यहाँ ऐसे लाइन नहीं होती है, तो ये गलत है, इस तरीके की चीज़ को नहीं करिए, ये होगा। डोंट राइट मल्टीपल ऑप्शंस. क्यों लिख रहे हैं, क्यों अपने लिए कंफ्यूजन क्रिएट करा रहे हैं और एग्जामिनर के लिए भी कंफ्यूजन क्रिएट करा रहे हैं। अभी भी गैप्स के बीच में बहुत समय है, आपको मिल रहे हैं समय। कॉमर्स के बच्चों को तो अच्छा खासा टाइम मिल रहा है, तो यूटिलाइज that time. और टेंथ क्लास के बच्चों को मैं खासतौर से कहना चाहूँगा कि सही से अच्छे से ये जो समय आपको मिल रहा है इसको यूज़ करिए, और ताकि आपका आने वाले टाइम पे सारी चीज़ें अच्छे से हो सके। This is the last time you are going to study. Class twelfth के बच्चों को मैं बोल रहा हूँ, इसके बाद ये जो पढ़ रहे हो अब नहीं पढ़ना है। सेमेस्टर टू में पूरा एंटायरली डिफरेंट सिलेबस है। I mean to से ये जो अभी आप पढ़ रहे हो वो सेमेस्टर टू में नहीं आएगा, ठीक है। कोई और डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट कर लीजिएगा, जैसे मुझे टाइम मिलेगा तो I will get back to you. So that's it for just now. Keep watching, keep learning, keep sharing, stay safe, bye bye.